सपोज आपके पास थ्री जार्स हैं, जिसमें एक जार में आपने रेड कलर की बॉल रखी हुई है, एक जार में आपने ब्लू कलर की बॉल रखी हुई है और एक जार में आपने रेड एंड ब्लू रेंडमली रखी हुई है। बट कंडीशन क्या है, जब हमने उसकी लेबलिंग की तो लेबलिंग रॉन्ग हो गई है। मतलब जिस जार में हमने रेड बॉल्स रखी हुई हैं उसकी लेबलिंग हमने कुछ और कर दी है, जिस जार में हमने ब्लू बॉल्स रखी हुई हैं उसकी लेबलिंग हमने कुछ और कर दी है, और जिस जार में आपने दोनों ही कलर की बॉल्स रैंडमली रखी हुई हैं उसकी लेबलिंग कुछ और कर दी है। अब आपको क्या करना है, उन सभी जार्स की लेबलिंग करेक्ट करनी है। But here is one condition, मतलब आपको क्या सोचना है कि आप कितनी मिनिमम बॉल निकालेंगे हर एक जार में से या फिर किसी एक जार में से to correct all these label. तो सोचिए ज़रा इस पजल को हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो आई होप आपने ट्राई किया होगा कि इस पजल को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप आंसर तक पहुंच गए हैं तो आप कमेंट बॉक्स में आंसर लिख सकते हैं, और अगर आपका आंसर नहीं आया है तो मेरे साथ इस वीडियो में देख सकते हैं। तो देखिए कंडीशन आपको क्या दिया हुआ है, you are allowed to pick as many balls as you want, मतलब आप जितना चाहें उतनी बॉल्स हर एक जार में से निकाल सकते हैं। बट आपको ये कैलकुलेट करना है कि मिनिमम हम कितनी बॉल निकाल सकते हैं इन सभी जार को करेक्टली लेबल करने के लिए। तो इस टाइप के क्वेश्चन करने के लिए आप क्या करेंगे, क्वेश्चन में एक लाइन दिया हुआ है मिनिमम बॉल्स, राइट। तो सबसे पहले हम सोचेंगे कि क्या मिनिमम नंबर हो सकता है, मतलब हम वन से स्टार्ट कर सकते हैं, वन क्या होगा मिनिमम नंबर। तो सबसे पहले हम ट्राई करेंगे कि एक जार में से एक बॉल निकालें। हम सोचेंगे अगर हम लेबल करेक्ट कर पा रहे हैं तो हमारा आंसर वन होगा, अगर उससे आंसर नहीं आया तो हम क्या ट्राई करेंगे, दो बॉल्स निकालेंगे, उससे भी आंसर नहीं आया तो हम तीन बॉल निकालेंगे। इसका मतलब है आप स्टार्ट कहाँ से करेंगे, with minimum number of balls, okay. क्योंकि अगर आपने ये सोचा कि हम तीनों ही जार में से एक एक बॉल निकाल लें तो नंबर ऑफ बॉल्स तो कितनी हो जाएंगी, थ्री। क्या हम उससे कम बॉल्स में आंसर ला सकते हैं? तो ट्राई कीजिए कि आप किससे स्टार्ट करेंगे, फ्रॉम वन, ओके। अब क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहला जो हिंट है, क्या हिंट है, all three jars are mislabelled, मतलब जो भी उस जार पे लेबल लगा हुआ है वो तो रॉन्ग है। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे पॉसिबिलिटीज कि हर एक जार का करेक्ट लेबल क्या हो सकता है। तो जिस जार पर रेड कलर का लेबल लगा हुआ है तो ये तो इनकरेक्ट है, इसका मतलब उसके करेक्ट लेबल क्या हो सकता है, या तो ब्लू या फिर red plus blue. For example अगर ये जार ए है, ये जार बी है और ये क्या है, jar C. Similarly jar B का करेक्ट लेबल क्या हो सकता है, देखिए इसका ऑलरेडी लेबल क्या है, ब्लू, जो कि इनकरेक्ट है, तो इसका करेक्ट लेबल क्या हो सकता है, या तो रेड या फिर रेड प्लस ब्लू। नेक्स्ट अगर जार सी की बात करेंगे तो इसका लेबल क्या है, रेड प्लस ब्लू, तो ये तो रॉन्ग है, तो करेक्ट लेबल क्या हो सकता है, या तो रेड या फिर ब्लू। अब इनकी दो पॉसिबिलिटीज़ हैं, हमें क्या करना है, करेक्ट लेबल चूज़ करना है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक जार को चूज़ करते हैं, जार ए को, और उसमें से एक बॉल पिक करते हैं। देखते हैं कि क्या हम लेबल करेक्ट कर पा रहे हैं। तो सबसे पहले we will pick a ball from jar A. अब इसका लेबल रेड है तो करेक्ट लेबल क्या हो सकता है, या तो ब्लू या फिर रेड प्लस ब्लू। तो क्या करेंगे, अगर हमने एक बॉल पिक किया और वो बॉल क्या आया, रेड कलर का, तो अगर ये रेड कलर का बॉल आया, इसका मतलब इस जार का लेबल ब्लू तो नहीं है, राइट। इस जार का लेबल क्या होगा, रेड प्लस ब्लू, क्योंकि इसमें दोनों ही कलर की बॉल्स हो सकती हैं, रेड भी हो सकती है, ब्लू भी हो सकती है, क्योंकि जो बॉल हमने पिक की है वो, वो किस कलर की है, रेड कलर की। तो इसका लेबल रेड जो कि इनकरेक्ट है, तो इसके पास एक ही पॉसिबिलिटी है, रेड प्लस ब्लू, तो इसका करेक्ट लेबल क्या हो जाएगा, रेड प्लस ब्लू। अब अगर ये इसका करेक्ट लेबल है तो जार बी, जिसके लिए हमने दो पॉसिबिलिटीज देखी थी, red plus blue and red, तो ये तो इसके पास नहीं है। अब इसके पास क्या पॉसिबिलिटी होगी, ओनली रेड वन। तो जार बी का करेक्ट लेबल क्या हो जाएगा, रेड। अब जार सी का करेक्ट लेबल क्या होगा, तो देखिए रेड हमने ऑलरेडी यूज कर लिया फॉर जार बी, तो ये तो इस जार का करेक्ट लेबल नहीं होगा, तो इस जार का करेक्ट लेबल क्या आ गया, ब्लू। तो इस तरह से हमने एक बॉल पिक करके तीनों जार की लेबलिंग करेक्ट कर दी। बट क्या ये अप्रोच सही है? देखिए अभी आपने जो बॉल पिक की थी वो रेड कलर की थी, उससे हमने क्या किया, तीनों जार की लेबलिंग करेक्ट कर दी। बट अगर जो बॉल हमने पिक की है वो ब्लू कलर की हुई तो, तो क्या हम डिसाइड कर पाएंगे कि इस जार का करेक्ट लेबल क्या है, ब्लू या फिर रेड प्लस ब्लू, क्योंकि इसमें भी ब्लू कलर की बॉल होगी और इसमें भी ब्लू कलर की बॉल होगी, तो हम यहाँ कंफ्यूज हो जाएंगे कि क्या करेक्ट लेबल है इसका। तो अगर हम जार ए में ही डिसाइड नहीं कर पा रहे कि इस जार का करेक्ट लेबल क्या है, तो बी और सी में भी नहीं कर पाएंगे, राइट। तो ये अप्रोच तो सही नहीं है।
सिमिलरली आप जार बी को चूज़ करेंगे, उसमें से एक बॉल पिक करेंगे तो वहाँ भी एक कंडीशन आएगा जहाँ आपके पास दोनों ही पॉसिबिलिटीज़ होंगी। तो हम अब क्या करते हैं, हम जार सी को चूज़ करेंगे जिसका लेबल क्या है, रेड प्लस ब्लू। अब देखिए हम इस जार को चूज़ क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इसकी पॉसिबिलिटी है या तो रेड या फिर ब्लू। तो मतलब अगर इसमें से ब्लू बॉल निकल के आएगी तो करेक्ट लेबल क्या हो जाएगा, ब्लू। अगर रेड निकल के आएगी तो करेक्ट लेबल क्या हो जाएगा, रेड। तो कंफ्यूजन नहीं होगा क्योंकि रेड प्लस ब्लू ये तो इनकरेक्ट है, इसका मतलब इसमें दोनों तरह की बॉल नहीं हो सकती, इसमें सिर्फ एक ही कलर की बॉल होगी, या तो रेड या फिर ब्लू। तो इजीली हम कर पाएंगे इसको। तो सपोज अगर आपने एक बॉल पिक किया और वो बॉल क्या है, रेड कलर। ओके, तो अगर वो रेड कलर का बॉल है, इसका मतलब ये ब्लू वाला ऑप्शन हम एलिमिनेट कर सकते हैं। इस जार का करेक्ट लेबल क्या हो जाएगा, रेड। नेक्स्ट अगर हम जार बी को देखेंगे तो इसके पास क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, रेड या फिर रेड प्लस ब्लू। तो देखिए रेड तो ऑलरेडी यूज़ कर लिया है फॉर जार सी, तो इसका करेक्ट लेबल क्या आ जाएगा, रेड प्लस ब्लू। तो हम ये कैंसिल कर सकते हैं, इसका करेक्ट लेबल क्या आ जाएगा, रेड प्लस ब्लू। नेक्स्ट अगर जार ए के लिए देखेंगे तो रेड प्लस ब्लू ऑप्शन तो गया क्योंकि वो हमने जार बी के लिए यूज़ कर लिया था, तो इसका करेक्ट लेबल क्या आ जाएगा, ब्लू। तो इस तरह से एक बॉल पिक करके हमने तीनों जार की लेबलिंग करेक्ट कर दी। अब ये तो आपने चूज की थी एक बॉल जो रेड कलर की आई थी। सपोज बॉल अगर ब्लू कलर की है तो फिर क्या करेंगे, देखिए अगर ब्लू कलर की है इसका मतलब है जार सी का करेक्ट लेबल क्या होगा, ब्लू। अब अगर ये जार सी का करेक्ट लेबल है तो जार ए का करेक्ट लेबल क्या होगा, देखिए ब्लू तो गया क्योंकि ब्लू हमने किस में यूज किया, जार सी में, तो जार ए का करेक्ट लेबल क्या हो जाएगा, रेड प्लस ब्लू। अब अगर ये जार ए का करेक्ट लेबल है तो जार बी के लिए क्या ऑप्शन बचा, जार बी के लिए तो ऑप्शन बचेगा ओनली रेड, तो ये हम एलिमिनेट कर सकते हैं। जार बी का करेक्ट लेबल क्या हो जाएगा, रेड। इस तरह से किसी भी कलर की बॉल अगर आप पिक करते हैं जार सी की हेल्प से लेबलिंग करेक्ट कर पाएंगे क्योंकि उसके पास दो ही ऑप्शन है। अगर बॉल रेड आएगी तो करेक्ट लेबल क्या होगा, रेड। अगर बॉल ब्लू आएगी तो करेक्ट लेबल क्या होगा, ब्लू। तो हम डिसाइड कर पाएंगे तीनों जार्स के करेक्ट लेबल। ओके, तो इस पजल का आंसर क्या हो जाएगा, only one ball from which jar, from jar C, जिसमें इनकरेक्ट लेबल क्या लगा हुआ है, red and blue. So thanks for watching, please like, share and subscribe.